नमस्कार दोस्तों, perfect growth में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ब्लैक रोज इंडस्ट्री शेयर के बारे में। केमिकल सेक्टर से जुड़ा हुआ एक स्मॉल कैप शेयर है, ठीक है। तो जान लेते हैं इसके सारा मतलब फंडामेंटली, टेक्निकल और वो सारी चीज़ें हम देखेंगे, ठीक है। ये लगभग इस लेवल से लेके लगभग अभी तक तीस परसेंट करेक्ट हो चुका है दो सौ अठारह के लेवल से लेके अब तक, ठीक है। और बाकी ऑल ओवर चार्ट पैटर्न देखो तो इस स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न बना के दिए, आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। और यह एक जप, ये जापानीज़ कंपनी है एक, ठीक है। अब देख लेते हैं इसके कुछ की फंडामेंटल देख लेते हैं कि फंडामेंटल में आप देखोगे तो इसका मार्केट कैप लगभग सात सौ छिहत्तर करोड़ का है और करंट प्राइस इसकी एक सौ बावन की है। और इंडस्ट्री स्टॉक पी देखोगे लगभग सैंतीस का, इंडस्ट्री पे चौंतीस के हिसाब से ही काफ़ी महंगा ट्रेड कर रहा है। इंडस्ट्री पी के हिसाब से तो महंगा पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। बुक वैल्यू के हिसाब से भी देखोगे तो ये महंगा ही ट्रेड देखने को मिल रहा है आपको। आर ओ सी आर ओ ई देखोगे तो काफ़ी अट्रैक्टिव है दोनों, ठीक है। और फेस वैल्यू एक रुपये है और प्रमोटिंग होल्डिंग तो सेवेंटी फाइव है और ये कोई भी होल्डिंग प्लेस भी नहीं है। और डेट की बात करोगे तो लगभग तीस, तीस करोड़ का डेट है और डेट टू इक्विटी है जीरो पॉइंट टू फोर का, ठीक है। लास्ट ईयर प्रॉफिट इसने कमाया था, इसके अभी टीटीएम का प्रॉफिट देखो इक्कीस करोड़ का है और ईपीएस की बात करोगे चार रुपये बारह पैसे ये स्टॉक कमा के दे रहा है, ठीक है। डिविडेंड यील्ड देखोगे तो लगभग जीरो पॉइंट थ्री सिक्स है, यानी डिविडेंड भी देता है, हाई है इसका दो सौ चौबीस का। और पैक रेशियो के हिसाब से ये अभी अंडर वैल्यूड है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके कुछ बिजनेस के बारे में, ये क्या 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 काम करती है, ठीक है। तो ये लग बेसिकली दो सेगमेंट में काम करती है, ठीक है। आ, वैसे इसके प्रोडक्ट बहुत सारे हैं, तो ये देखिए इसके बिजनेस सेगमेंट में आप देखोगे तो केमिकल मैन्युफैक्चरिंग करती है, ठीक है। केमिकल का डिस्ट्रीब्यूशन भी करता है। इसके दो मेन सेगमेंट है, ठीक है। उसके अंदर इनके सब सेगमेंट भी मिलते हैं देखने को। और वहीं आप इसके रेवेन्यू की बात करोगे, रेवेन्यू केमिकल मैन्युफैक्चरिंग से आता है बत्तीस परसेंट और डिस्ट्रीब्यूशन से आता है इनका अड़सठ परसेंट और इंडिया से इनका सिक्सटी थ्री परसेंट आता है और आउटसाइड इंडिया से यानी बाहर से लगभग सैंतीस परसेंट इनका रेवेन्यू आता है, ठीक है। अब इसके क्लाइंट भी काफ़ी अट्रैक्टिव आपको देखने को मिलेंगे, वो हम बाद में देखेंगे, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूशन पार्टनर्स में कौन कौन है, टोकियो है, ठीक है, ये टो टोकिया है, ठीक है, और मुस्तुसी है, सुमितो केमिकल है, ये इसके डाटा पार्टनर्स है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन पार्टनर्स है। यानी आप, मैं अगर कोई नाम गलत बोल रहा हूँ तो आप उसका प्रोनाउंस सही करके देख सकते हैं, ठीक है। केमिकल्स में है, ठीक है। ये इसके डिस्ट्रीब्यूशनल पार्टनर, सिंपली आप देख सकते हो इसके ये डाटा पार्टनर्स है, ठीक है। ये मैन्युफैक्चरिंग डिस्ट्रीब्यूशनल पार्टनर है, ये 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 आपके पार्टनर में जैसे सुमितो केमिकल है, ठीक है, सुमितो सिकाई है, ठीक है, कोई है, तो ये सारी जापानीज़ कंपनी है, तो आप इसको देख सकते हैं। आप यहाँ देखिए, आप यहाँ देख सकते हो इनके जो आ, जो पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई है उसमें आपको कौन कौन से सेगमेंट देखने को मिल रहा है। डिस्ट्रीब्यूशन में वही दो स्पेशलिस्ट केमिकल परफॉर्मेंस केमिकल ये दो, और मैन्युफैक्चरिंग में इनमें ये इनके मैन्युफैक्चर करते हैं ये खुद, ठीक है। अर्कल माइंड सॉलिड, ठीक है, एल्किलमाइड्स लिक्विड, ठीक है, पॉली एल्किलमाइड लिक्विड्स, ठीक है, एनएमए, तो ये सारे इसके केमिकल्स हैं, ठीक है, ये प्रोडक्ट है। अब ये कंपनी पे चाहो तो आप यहाँ भी देख सकते हो कंपनी की वेबसाइट पे आके, तो ये इसके प्रोडक्ट हैं जिसमें डेंटल, एक्सपोर्ट, ठीक है। डेंटल पे आप क्लिक करोगे तो आपको पता चलेगा जो डेंटल्स जो होते हैं ना, केमिकल्स जो काम, जो दांतों के जो डेंटल्स होते हैं वो इसके केमिकल यूज़ करते हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। आप डाल के देख सकते हो, ये ये इसके कुछ प्रोडक्ट हैं जो इस कंपनी के यहाँ काम आते हैं। और साथ ही साथ आप यहाँ और भी देख सकते हो जैसे water and waste water treatment, export, ठीक है, डेंटल, ठीक है, अर्कमाइट्स हो गया, ये नया कोई और हमें देखने को मिल रहा है। और तीसरा आप यहाँ देख सकते हो केमिकल डिस्ट्रीब्यूशन में केमिकल मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट्स है और सोर्सिंग, ये चीज़ें इसकी है, ठीक है। यानी आप ऑल ओवर समझ गए होगे। अब हम इस केमिस्ट्री में तो नहीं जाएंगे पूरा, ठीक है, डिटेल में, बट आप ओवर एक ओवरव्यू ले चुके हैं इस स्टॉक के बारे में, ठीक है। और इसके फ्यूचर प्रोस्पेक्ट बहुत अच्छे हैं क्योंकि ये जो इंडिया में केमिकल्स यूज़ करने वालों की संख्या बढ़ रही है, तो आप वहाँ भी ध्यान दे सकते हो, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सिर्फ एक ही चीज़ आपको नेगेटिव देखने को मिल रही है कौन में कि ये इंटरेस्ट पे कर रहे हैं और आपको और इसकी कोई भी कमियाँ नहीं देखने को मिल रही है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट की, ठीक है। देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट देखोगे आप, अभी जैसे दिसंबर के आने वाले तो हम दिसंबर के देख लेते हैं, जैसे 128 करोड़ अभी सितंबर के आए थे लगभग 101 करोड़ के, लास्ट सितंबर के थे 126 करोड़ के, तो यानी सितंबर टू सितंबर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी गिरावट देखने को मिली, ठीक है। तो हम ये मान के चल सकते हैं और स्टॉक में गिरावट हो सकती है क्योंकि अभी सारी केमिकल कंपनियों के रिजल्ट में गिरावट देखने को मिल रही है केमिकल में, ठीक है। तो आप एक ये प्रोस्पेक्ट मान के चल सकते हो, ठीक है। और वहीं आप ईपीएस देख लोगे तो ईपीएस के हिसाब से भी इसका मार्जिन भी कम होता हुआ देखने को मिल रहा है थोड़ा बहुत, ठीक है। तो एक ये ओवरव्यू आप देख सकते हो। अब बात कर लेते हैं डायरेक्ट पीएनएल की। पीएनएल के हिसाब से पता चल जाएगा अच्छे से ईयर ऑन ईयर में, ठीक है। देखिए ईयर ऑन ईयर में आप यहाँ 2018 से देख सकते हो, 2018 में दो करोड़ थी, 2019 में 309 करोड़ सेल्स हुई, उसके बाद 2020 में 373, 21 में 380, 22 में 488 और टीटीएम में चार सौ पिचासी, यानी टीटीएम में अभी कम है, ठीक है। बट इसके मार्जिन्स देखोगे तो मार्जिन्स कंपनी के स्टेबल नहीं है, ठीक है, यानी बहुत कंपटीशन है इस सेक्टर में, ठीक है। और वहीं नेट प्रॉफिट भी कुछ इनका अप एंड डाउन देखने को मिल रहा है, ठीक है। और इसके साथ साथ डिविडेंड पे आउट दे, देती है जो आपको यहाँ देखने को मिल रहा है। बात कर लेते हैं देखिए इसके, हाँ यहाँ C A G R, compound profit growth और कंपाउंड सेल्स की, ठीक है। आप देखिए 10 साल का इसके सी ए जी आर देखोगे तो लगभग 41% है एवरेज सी ए जी आर 10 साल का, 5 साल का 29 है, ठीक है। 3 साल में इस स्टॉक ने कोई रिटर्न नहीं दिए हैं। और वहीं आप प्रॉफिट ग्रोथ की बात करोगे तो प्रॉफिट ग्रोथ में 67% की इसकी एवरेज 10 साल का है, ठीक है। और कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे 5 साल की एवरेज तो 45% है, 3 साल की देखोगे तो 32% है और टीटीएम में अभी नेगेटिव चल रहा है, ठीक है। और सेल्स की देखोगे, सेल्स ग्रोथ देखोगे तो अभी 10 साल की एवरेज तो 18% है और 3 साल की देखोगे तो 16% है और टीटीएम की देखोगे तो 8% की रेट से ग्रो कर रहा है इसका सेल्स, ठीक है।
तो यानी कंपनी में बहुत छोटी कंपनी है, आप ये भी ध्यान रखें, ठीक है। बैलेंस शीट में आते हैं, बैलेंस शीट में इसको इकतीस करोड़ का जो कर्ज था वो देख लेते हैं कौन कौन सा है। तो आप देखोगे तीन करोड़ का कर्ज तो इनका लॉन्ग टर्म है और शॉर्ट टर्म कर्ज की बात करोगे तो अट्ठाईस करोड़ का है और जीरो पॉइंट जीरो सेवन यानी सात लाख का लीज पर इन्होंने कोई प्लांट लिया है उसका है, ठीक है। अब फिक्स असेट्स में जाओगे तो आप फिक्स असेट्स में देख सकते हो इंटेंजिबल असेट्स पड़ी है लगभग दो करोड़ की, ठीक है। और लैंड पड़ी है इनके पास तीन करोड़ की और बिल्डिंग पड़ी है पंद्रह करोड़ की और इसके साथ प्लांट एंड मशीनरी पड़ी है उनतीस करोड़ की। कैश फ्लो की आ, यहाँ पे आप देखो कि वर्किंग कैपिटल है चार करोड़ की, ठीक है। कंपनी ने कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं कर रखा है। और अदर असेट्स में देखोगे तो आपको लोन इन एडवांस इनने कोई भी लोन नहीं दे रखा है, ठीक है। कैश इक्विवेलेंट तेरह करोड़ का पड़ा है, यानी इस छोटी सी कंपनी के आप कह सकते हो बैलेंस शीट तो बहुत अच्छी है, यानी कहीं से कहीं तक कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रही है, ठीक है। यानी ऑलमोस्ट डेट फ्री भी है, इकतीस करोड़ का ही डेट है। और आप यहाँ ये देख सकते हो कैश फ्लो, कैश फ्लो कंपनी के पास पाँच करोड़ का पड़ा है, ठीक है। और पोर्टफोलियो में आप जब जाओगे शेयर होल्डिंग पैटर्न में तो 75 है और कोई भी F I S D I नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हो पब्लिक है और प्रमोटर है, यानी दो ही लोग हैं इस शेयर में, ठीक है। तो पब्लिक और प्रमोटर। अब बात कर लेते हैं इस शेयर के पीयर्स कौन है, यानी ठीक है। तो आप पीयर्स पे जाओगे तो ये देखिए इस कंपनी के यहाँ देख सकते हो मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से सबसे आगे गुजरात फ्लोरोकेमिकल, अतुल इंडस्ट्री, ठीक है। तो हमारी इस कंपनी का मार्केट कैप है 800 के करीब, तो ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हो यहाँ ब्लैक रोज इंडस्ट्री आपको देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ देख सकते हो ये ब्लैक रोज इंडस्ट्री देखने को मिल रहा है, बहुत सारी कंपनियां हैं केमिकल सेक्टर में, ठीक है। तो आपको यहाँ ब्लैक रोज भी देखने को मिल रहा है, बहुत सारी कंपनियां आप यहाँ देख सकते हो, बहुत सारी कंपनियां। बालाजी अमाइंस भी है जिसके ऊपर अभी मैंने थोड़ी देर पहले वीडियो बनाया था, लक्ष्मी ऑर्गेनिक लिए है, जुबिलेंट इनक्रिएटिव भी है, ठीक है, और बिनाती ऑर्गेनिक है, क्लीन साइंस भी है, ये सारी चीज़ें। अब बात कर लेते हैं इसके टेक्निकल एनालिसिस की। टेक्निकल एनालिसिस में देखोगे तो देखिए स्टॉक ऑलरेडी नीचे आ चुका है, इसका सपोर्ट है लगभग 145 का, ये टूटता है तो इसका सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा 119 का, ठीक है। मेजर सपोर्ट 119 का देखने को मिला है, अगर इससे भी नीचे आ जाता है तो। और इसके साथ ही साथ आप इसके रिजल्ट, ये वीकली चार्ट पैटर्न है, ठीक है, इसको भी आप ध्यान रखें, वीकली चार्ट पैटर्न है। आप डे वन लगाएंगे तो फिर आप कह सकते हो कि यार ये गलत बता दिया, नहीं, वीकली चार्ट पैटर्न आप इसको ध्यान में रख के चल सकते हैं, ठीक है। हम लॉन्ग टर्म पर्पज से बात कर रहे हैं, शॉर्ट टर्म के बात नहीं कर रहे, ठीक है। और आप यार रिजल्ट की बात करोगे तो 10 फरवरी को इस कंपनी का रिजल्ट आने वाले हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अब बात कर लेते हैं बाय सेल और होल्ड की, ठीक है। तो देखिए बाय की बात है तो इस कंपनी के रिजल्ट आ जाए उसके बाद बाइंग करें, क्योंकि ऑलरेडी बहुत करेक्ट हो चुका है स्टॉक, ठीक है। और सेल्स की बात है तो अगर आपने हाई लेवल पे बाय किया है, कहीं यहाँ पे कहीं बाय किया है, आपने देख सकते हो यहाँ कहीं बाय किया है ना, तो आप भाई इसको सेल ना करें, कंपनी बहुत अच्छी है, थोड़ा सा पेशेंस बनाएं, आप थोड़ी क्वांटिटी ऐड करके एवरेज कर सकते हैं। हर बार एवरेज नहीं हो, करना होता है, जब ये अच्छा खासा करेक्ट हो जाता है उसके बाद ही कोई भी स्टॉक में एवरेज करना होता है, ठीक है।
आप तो आप इसमें एवरेज करके चल सकते हैं। और, और होल्ड की बात है तो एटलीस्ट इस कंपनी को आपसे पाँच से दस साल दिए। देखिए तीन साल में तो इसमें कोई रिटर्न नहीं देखने को मिले, क्योंकि 2020 में कोविड आया, 2021 में चला फिर थोड़ा बहुत, ठीक है, उसके बाद वापस गिरावट देखने को मिली 2022 में, रशिया यूक्रेन वॉर हो गया, और भी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली, ठीक है। तो तीन साल में इस स्टॉक ने कोई भी रिटर्न नहीं दिए, कोई भी स्टॉक नहीं, आप देख सकते हो बहुत कम है तो जिन्होंने रिटर्न दिया है, बाकी आपको ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो please like share subscribe and comment करके हमें बता सकते हैं। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.